देवी और सज्जनों आप सभी को मेरा प्रणाम जै स्रीराम, रादे रादे, जै मातादी, जै बजरंग बली, हर हर महादेव आज की इस वीडियो में हम सरवड करेंगे सौमर्वित कथा और उसकी सरल पूज़ा विदी ताकि आप सभी को लाम मिल सके, सुक्समद्धी, सामती, उन्नती ये सब आपको मिल सके आप चैनल पर नए है तो सबसे पहले आप सभी चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन का बटन भी दबा दे जिससे की वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके आईए अब आपको बताते हैं सुमर्ब्रत की पूजन विदी के बारे में आप सूर्य नारायन के उद्ध होने से पहले उठे और उसके बाद इसना आद करके स्वच कपड़े पहने उसके बाद एक थाल लें थाल में स्वच पानी से भरा हुआ कलस रख लें जो भी आपके पास पूजन साम्मिकरी हो वह रख लें जैसे चावल, चंदन, मोली, धूप, दीप, धतूरा, पेल, पत्र, फल, इत्यादिया अगर आपके पास कुछ भी न हो तो आप एक कलस लें और पानी भरकर स्वच जी के मंदिर जाएं और उनको सच्छी आस्ता के साथ जल चड़ाएं इसी में आपका कल्यान हो जाएगा जैसे कहते हैं ना सारी समस्या का हल एक लोटा जल आप मंदिर अपस्य जाएं और सिपजी को जल चड़ाएं और सिपजी की सौमार ब्रत कता अपस्य उसने फिर देखिए भोले बंडारी आपकी सारी समस्या कैसे हल करते हैं आप मंदिर जाईयो तो सही हर हर महादेव सौमार का दिन संकर भगवान को समर्पित होता है सौमार के दिन भक्त बोले नाप को प्रसंद करने के लिए बिसेस हुजा अर्चना करते हैं सौमार के दिन भ्रती भी रखते हैं ताकि सिव की बिसेस करपा प्राप्त की जा सके बावा भोले बंडात के आशिरवात के लिए आप भी समर्पित कर रहें तो सिव ब्रता को पढ़कर या सुनकर इस प्रवास को पूरा करें नारत पुराण के अंसार सौमार भ्रत में ब्यत्ती को प्रात इसनान करके सिव जी को जल बेल पत्त चड़ाना चाहिए तथा सिव गौरी की पूजा करनी चाहिए सिव पूजन के बाद सौमार ब्रत कथा सुननी चाहिए इसके बाद केवल एक समय ही भूजन करना चाहिए साधानर रूप से सौमार का ब्रत दिन के तीसरे पहर तक होता है मतलब साम तक रखा जाता है सौमार ब्रत तीन प्रकार का होता है ब्रत सौमार ब्रत, सौमर प्रिदोस ब्रत और सोला सौमार का ब्रत इन सभी ब्रतों के लिए पूजन बिदी एक ही ही होती है आईए अब सरमड करते हैं सौमार की ब्रत का था एक समय की बाद हैं किसी नगर में एक साउकार रहता था उसके घर में धनकी कोई कमी नहीं थी लेकिन उसकी कोई संतान नहीं थी इस कारण वो बहुत दुखी था पुत्र प्राप्ति के लिए वो प्रत्यक सौमाब्रत रखता और पूरी सद्दा के साथ सिम मंदिर जाकर भगवान सिव और पात्विती जी की पूजा करता था उसकी भक्ति देख करें कि दिन मा पारवती प्रसन हो गई और भगवान सिव से उस साउकार की मनो कामना पूर करने का आग्रे किया पारवती जी की इच्छा सुन कर बगवान सिव ने कहा कि हे पारवती इस संसार में हर प्राड़ी को उसके कर्मों का फल मिलता है और उसके भाग में जो हो उसे भोगना ही पढ़ता है लेकिन पारवती जी ने सावकार की भक्ती का मान रखने के लिए उसकी मनों कामना पूर्ण करने की इच्छा जता ही माता पारवती के आग्रह पर सिव जी ने साहुकार को पुत्र प्राप्ती का बर्दान तो दिया लेकिन साथ ही हभी कहा कि उसके बालक की आयू केवल बारेवर्स होगी माता पारवती और भगवान सिव की बात्चीत को साहुकार सुन रहा था उसे ना तो इस बात की खुसी थी और ना ही दुख वो पहले की बात सिव जी की पूजा करता रहा कुछ समय के बाद साहुकार के घर एक पुत्र का जनू हुआ जब वो बालक 11 वर्स का हुआ तो उसे पढ़ने के लिए कासी भेज दिया गया साहुकार ने पुत्र के मामा को बुला कर उसे बहुत सारा दन दिया और कहा कि तुम इस बालक को कासी बिद्ध्य प्राप्ति के लिए ले जाओ और मार्ग में यग्य कराना जहां भी यग्य कराओं ब्रहमणों को बोजन कराते और दच्छन देते वो जाना दोना मामा भांजे इसी तरह यग्य कराते और ब्रहमणों को दान दच्छन देते कासी को चल पड़े रात में एक नगर पड़ा जहां नगर के राजा की कर्णिया का विवा था लेकिन जिस राजकुमार से उसका विवा होने वाला था वो एक हांक से काना था राजकुमार के पितार ने अपने पुत्र के काना होनी की बात को छुपाने के लिए एक चाल सोचे साहुकार के पुत्र को देखकर उसके मन में एक बिचार आया उसने सोचा क्यों न इस लड़के को दूला बना कर राजकुमारी से बिवा करा दू और बिवा के बाद इसको धन दे कर बिदा कर दूँगा और राजकुमारी को अपने नगल ले जाओंगा लड़के को दूले के बस्तर पहना कर राजकुमारी से बिवा कर दिया गया लेकिन साहुकार का पुत्ध इमानदार था उसे यह बात न्याय संगत नहीं लगी उसने अफसर पाकर राजकुमारी की चुन्टी के पले पले दिखा कि तुम्हारा बिवा तो मेरे साथ हुआ है लेकिन जिस राजकुमारी के संग तुम्हे बेजा जाएगा वो एक आंक से काना है क्या है वो एक आंक से काना है मैं तो कासी पढ़ने जा रहा हूँ जब राजकुमारी ने चुन्नी पर लिखी बातें पढ़ी तो उसने अपने माता पिता को ये बात वताई राजा ने अपनी पुत्री को बिदा नहीं किया जिस से बारत वापस चली गई दूसरी और साउकार का लड़का और उसका मामा कासी पहुँचे और वहां जाकर उन्होंने यग्य किया जिस दिन लड़के की आयू 12 साल की हुई उसी दिन यग रखा गया लड़के ने अपने मामा से कहा कि मेरी तवियर कुछ ठीक नहीं है मामा ने कहा कि तो अंदर जाकर सो जाओ सिब जी के बरदा नुसर कुछी देर में उस वाला के प्राण निकल गए म्रत भांजे को देख कि उसके मामा ने बिलाफ सुरू किया संग योग हुआ सो उसी समय सिब जी और माता पारवती इदर से जा रहे थे उदर से जा रहे थे पारवती ने भगवान से कहा स्वामी मुझे इसके रोने के स्वर सहन नहीं हो रहे आप इस ब्यक्ति के कर्ष्टों को अवस्दूर करें जब सिब जी म्रत भालक के समीप गए तो वह बोले कि यह उसी सावकार का पूत्र है जिसे मैंने बार अवस्द की आयू का बरदान दिया अब इसकी आयू पूरी ओची की है लेकिन मातरवाव से विवर माता पारवती ने कहा कि हे माहदेब आप इस बालक को और आयू देने की करपा करें अन्य था इसके बियोग में इसके माता पिता भी तड़ब तड़ब कर मढ़ जाएंगे माता पारवती के आगरेपर भगवान सिव ने उस लड़के को जीवित होने का बरदान दिया सिव जी की करपा से वर लड़का जीवित हो गया सिच्छा समापत करके लड़का मामा के साथ अपने नगर की ओल चल दिया दोनों चलते हुए उसी नगर में पहुँचे जहां उसका बिवा हुआ था उस नगर में भी उन्होंने यग्य का आज़न किया उस लड़के के ससुर ने उसे पहंचा लिया और महल ले जाकर उसकी खातेदारी की और अपनी पुत्री को बिदा किया इधर सावकार और उसकी पत्नी भूके प्यासे रहकर बेटे की प्रतिछा कर रहे थे उन्होंने प्रढ रखा था कि यदि उन्हें अपने बेटे की मृत्यू का समाचा मिला तो वह प्राण त्याग देंगे वह भी प्राण त्याग देंगे पर उसी राद भगमा शिव ने प्यापारी के स्वपन में आकर कहा कि हे स्रेश्टी मैंने तेरे सौमार के ब्रत करने और ब्रत कता सुनने से प्रसन ओकर तेरे पुत्र को लंभी वाई प्रदान की है इसी प्रखाय जो कोई सोमर ब्रत कथा करता है और या कथा सुनता है और पढ़ता है उसके सभी दुख दूर होते हैं और समस्त मनोकावना पूर होती हैं जैसा महादेव ने साउकार के बक्ती का मान रखा ऐसे ही बोले बंडारी सब की बक्ती का मान रखते हैं हर हर महादेव